आज हम गया जिले के एक ऐसे गांव की कहानी बताने जा रहे हैं, जहां इस गांव के सभी बच्चे पांचवी कक्षा की पढ़ाई पूरा करने के बाद ड्रॉप आउट हो जाते हैं। जी हां, यह पूरी कहानी गया जिले के आमस प्रखंड क्षेत्र के भुपनगर गांव की है। दरअसल भुपनगर गांव पहाड़ों के बीच में बसा हुआ है और इस गांव में जाने के लिए कोई सड़क नहीं है। इस गांव में एक प्राथमिक विद्यालय है, जहां पर कक्षा एक से पाँचवीं तक के बच्चों की पढ़ाई होती है, लेकिन पाँचवीं की पढ़ाई पूरा करने के बाद इस गांव के बच्चे आगे की पढ़ाई नहीं कर पाते। इसके पीछे वजह यह है कि यह गांव जंगल और पहाड़ों में बसा हुआ है और आसपास कोई भी माध्यमिक या हाई स्कूल नहीं है। पथरीली और जंगली रास्ता तथा दूसरे स्कूल की दूरी अधिक होने के कारण यहाँ के छोटे छोटे पाँचवीं पास बच्चे आगे की पढ़ाई नहीं करना चाहते।
स्कूल बनता है। सर कौन सा जगह है ये?
ये आमस पंचायत का भुपनगर गांव है और अभी आप प्राथमिक विद्यालय भुपनगर में हैं और न्यूज़ एटीन से आने के लिए आपको धन्यवाद। यहाँ का स्थिति ऐसी है कि रोड आवागमन का साधन नहीं रहने के कारण शिक्षा व्यवस्था चरमाई हुई है और यहाँ स्वास्थ्य का सुविधा नहीं है और यहाँ पर जो भी बच्चे पढ़ते हैं पाँचवीं पास करने के बाद आगे की पढ़ाई उन लोग का ब्लॉक हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर दूरी ज़्यादा है, जंगल पहाड़ है, वो जा नहीं पाते हैं और यहाँ जो भी गार्जियन है वो थोड़ा शिक्षा से दूर हैं, इसलिए वो शिक्षा का महत्व को नहीं समझ पाते हैं और इसके चलते यहाँ का शिक्षा थोड़ा सा स्तर गिरा हुआ है और रोड नहीं रहने के कारण यहाँ आवागमन का साधन नहीं है,
हम्म। इसलिए बच्चे जो है पाँचवीं के बाद पढ़ाई करना नहीं जा पाते।
नहीं कर पाते हैं। पाँचवीं के बाद ड्रॉप आउट हो जाते हैं बच्चे।
अब तक आप यहाँ पर कितने सालों से यहाँ पे हैं? कितने बच्चे ड्रॉप आउट हो गए हैं?
हम 2003 से लगभग 20 साल हो गए यहाँ पदस्थापना हमारा। करीब बच्चे जो भी पाँचवीं निकलते हैं वो दो से तीन परसेंट लगभग नामांकन होता है और पढ़ पाते हैं। लगभग मतलब दो से तीन सौ बच्चे निकले हैं, उसमें से दस से पंद्रह बच्चे ही आगे की पढ़ाई कर पाए हैं, जिसमें मैट्रिक तीन से चार बच्चे, इंटर तीन बच्चे और ग्रेजुएशन में अभी फ़िलहाल एक बच्चा पढ़ाई कर रहे हैं।
हम्म। अभी एक ही बच्चा ग्रेजुएशन कर रहा है।
जी।
अमित कुमार।
अमित कुमार, कहाँ तक पढ़ाई किए हो?
पाँचवा तक।
कहाँ से किए पाँचवा तक पढ़ाई?
यहीं से।
गांव से?
हाँ।
तो आगे का पढ़ाई नहीं किए?
नहीं जाने का बहुत दिक्कत होता है।
रास्ता नहीं है?
ना।
और स्कूल कितना दूर है आगे फिर?
आगे है उधर बड़ी दूर है पड़ता।
कौन गाँव आमस में है?
हाँ।
ये तोर गाँव का क्या नाम है?
भुपनगर।
भुपनगर। तो आगे का पढ़ाई नहीं कर पाए?
ना जाने का बहुत दिक्कत होता है।
पढ़ना चाहते हैं?
हाँ।
हैं?
इस गांव में तकरीबन 400 से अधिक लोग हैं और सभी महादलित समुदाय से आते हैं। गांव में शिक्षा को लेकर कोई जागरूक नहीं है और पिछले 20 वर्षों में इस गांव के तकरीबन 200 लोगों ने पढ़ाई किया, लेकिन पांचवी के बाद सिर्फ 8-10 बच्चे ही आगे की पढ़ाई कर सके, वह भी दूसरे गांव में रहकर। आज भी यहाँ की स्थिति ऐसी है कि आगे की पढ़ाई यहाँ के बच्चे नहीं करना चाहते। ऐसे में अब देखना दिलचस्प होगा कि गया जिला प्रशासन इस गांव के बच्चों के ड्रॉपआउट की संख्या को रोकने के लिए क्या कुछ कार्य योजना तैयार करती है। गया से न्यूज़ एटीन के लिए कुंदन कुमार।